इंटीग्रेशन साइन साइन का power n x d x तथा इंटीग्रेशन साइन कॉस का power n x d x का मान ज्ञात करना, जबकि n एक धन विषम पूर्णांक है। तो इसके लिए हम क्रमशः cos x equal to t तथा sin x equal to t उपर्युक्त समाकलों में रखकर इनके मान ज्ञात किए जा सकते हैं। अर्थात इन मानों को रख करके आगे जब हम सरल करेंगे तो प्रमाणिक समाकलन में हमने जो फलन दिखाई दिए थे उसी प्रकार के फलन दिखाई देंगे और हम सामान्य विधि से इसको आगे सरल कर पाएंगे। इंटीग्रेशन साइन साइन का power n x d x तथा इंटीग्रेशन साइन कॉस का power n x d x का मान ज्ञात करना जबकि n एक धन सम पूर्णांक है। तो यहां पर इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करने के लिए हम कुछ सूत्र का उपयोग करेंगे, जैसे कि sine square x equal to one minus cos two x upon two तथा cos square x equal to one plus cos two x upon two. ये सूत्र हमने त्रिकोणमितीय में पढ़ा है कक्षा ग्यारहवीं में, तो इन सूत्रों का उपयोग करके हम आगे इनको सरल करेंगे। तो इस प्रकार हम इंटीग्रेशन साइन साइन का power n x d x तथा कॉस का power n x d x के मान सरलता से हम ज्ञात कर सकते हैं। इंटीग्रेशन साइन साइन का power m x into cos का power n x d x का मान ज्ञात करना। इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करने के लिए हम विधि का प्रयोग करेंगे, जिसमें पहला है कि यदि m एक धन विषम पूर्णांक है तो cos x equal to t रखकर आगे सरल करेंगे। दूसरा, यदि n एक धन विषम पूर्णांक है तो sin x equal to t रखकर आगे सरल करेंगे। और तीसरा, यदि m प्लस एन एक सम ऋण पूर्णांक है तो tan x, तो tan x equal to t रख करके आगे इस प्रकार के प्रश्नों को सरल करेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न, जिससे इन चीजों को हम बेहतर तरीके से समझ पाएंगे।
तो इसमें पहला प्रश्न दिया गया है कि दिए गए फलन का x के सापेक्ष समाकलन कीजिए। तो ये साइन का पावर फाइव एक्स, तो माना कि i equal to integration sine का power five x d x है। इसका समाकलन करने के लिए पहले हम साइन का पावर फोर एक्स और फिर अगेन साइन x dx इस प्रकार लिख सकते हैं। साइन को हम कॉस में कन्वर्ट कर लेते हैं तो उससे हमें कुछ फायदा मिलेगा। ये one minus cos square x इसका स्क्वायर लिख सकते हैं और फिर ये साइन x dx। अब यदि हम यहाँ पर प्रतिस्थापन का उपयोग करें Cos x equal to t लेकर के चलें, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा minus sine x d x equal to d t या फिर sine x d x equal to minus d t. तो I equal to मिल जाएगा वन माइनस टी का स्क्वायर देन होल स्क्वायर, और साइन एक्स डी एक्स को हम लिख सकते हैं d t minus d t, तो माइनस साइन बाहर आ गया, minus sine a minus b का square a square plus b square minus two a b और फिर ये डी टी। माइनस साइन बाहर रखते हैं, एक का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा टी, टी का पावर फोर का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा टी का पावर फाइव प्लस फाइव, फिर माइनस टू, टी का पावर टू है तो ये टी का पावर थ्री अपॉन थ्री और प्लस सी जहां पर सी समाकल नियतांक है। अब टी के स्थान पर हम कॉस एक्स रखेंगे क्योंकि दिया गया फलन एक्स के रूप में है, तो minus sine cos x plus cos का power five x upon five minus two by three cos का power three x plus c, या फिर आप लिख सकते हैं इंटीग्रेशन साइन का power five x d x equal to, घातों के घटते हुए क्रम में लिखेंगे तो पहला घात पांच वाला आएगा तो माइनस कॉस का घात पांच एक्स बटे पांच, फिर ऋण और ऋण धन, ये दो बटे तीन कॉस का घात तीन एक्स, फिर ऋण कॉस एक्स प्लस सी। तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न है कॉस का पावर फोर एक्स, इसका हमें समाकलन करना है। तो माना कि I equal to integration cos का power four x d x है, इसे लिखा जा सकता है कॉस स्क्वायर एक्स का पावर टू डी एक्स। अब कॉस एक्स को हम one plus cos two x upon two इस प्रकार लिख सकते हैं, तो one plus cos two x upon two d x, one by और ये स्क्वायर है तो ये यहाँ पर ये स्क्वायर आएगा, वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा वन बाई फोर और हम उसे समाकलन चिन्ह के पहले ले आएंगे, और फिर one plus cos two x का होल स्क्वायर कर रहे हैं तो वन का square one plus cos square two x plus two a b, तो मिल जाएगा two cos two x then d x. अब सभी पदों का समाकलन करते हैं, एक का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x, फिर cos square one by four और एक का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा x, फिर one by four integration sine cos square two x d x और फिर प्लस वन बाई फोर और ये टू कॉस टू एक्स का समाकलन साइन टू एक्स अपॉन टू और प्लस सी लिख सकते हैं जहाँ पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये मिल गया x by four plus one by four. अब ये जो कॉस स्क्वायर टू एक्स है, इसे हम लिख सकते हैं one plus cos four x upon two upon two d x. ये वन और टू तो ये मिल जाएगा एक बटे, या फिर ये दो और ये दो कैंसिल हो जाएगा, हमें मिल जाएगा एक बटे चार। तो ये धन साइन दो एक्स बटे चार धन सी। अब ये एक्स बाई फोर प्लस ये वन बाई फोर और ये वन बाई टू, तो डायरेक्टली हम वन बाई एट लिख सकते हैं। पहले एक का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक्स, और कॉस फोर एक्स का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा sine four x upon four plus ये sine two x upon four plus c. Solve करेंगे x by four plus sine two x upon four, ये वाला पद हो गया, फिर ये वाला पद, और फिर एक्स बाई एट ये वाला पद, और फिर ये वाला पद, तो ये sine four x upon thirty two plus c. अब इस पद और इस पद को सरल करना चाहें तो दोनों का लघुत्तम समापवर्तन मिल जाएगा आठ, आठ को चार से भाग देंगे मिल जाएगा दो, और एक्स के साथ गुणा करेंगे तो मिल जाएगा दो एक्स और ये एक्स, फिर ये sine two x upon four और फिर sine four x upon thirty two plus c. चाहें तो तीनों पदों से हम वन बाई एट उभयनिष्ठ ले सकते हैं, तो two x plus x three x, फिर ये साइन टू एक्स और ये टू, चूंकि यहाँ पर फोर है तो टू और टू का मल्टीप्लाई करेंगे तब एट आएगा, फिर plus sine four x upon four plus c. तो ये कॉस का पावर फोर एक्स का, कॉस का पावर फोर एक्स का समाकलन हमने एक्स के सापेक्ष किया है और हमें यह प्राप्त हुआ। अगले फंक्शन दिया गया है साइन का पावर सिक्स एक्स, तो इसे हम लिख सकते हैं साइन क्यूब एक्स और फिर इसका स्क्वायर। और जैसा कि आप जानते हैं कि sine cube x equal to मिलता है one by four three into sine x minus sine three x. इस सूत्र का उपयोग करेंगे और यहाँ पर पुट कर देंगे, तो स्क्वायर करेंगे तो हमें मिल जाएगा वन बाई फोर का स्क्वायर तो मिल जाएगा वन बाई सिक्सटीन, फिर three sine x minus sine three x का स्क्वायर। तो यदि चाहें तो हम इसका आगे वर्ग करके सरल कर सकते हैं, तो ये एक बटे सोलह ए ऋण बी का वर्ग, ए का वर्ग ऋण दो ए बी धन बी का वर्ग, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा nine sine square x plus sine square three x minus six sine x और फिर sine three x minus two a b, तो माइनस टू के बाद ये ए, ये पूरा पद और ये बी, तो हमें इस तरीके से मिल जाएगा। तो ये है साइन का पावर सिक्स एक्स। यदि इसका समाकलन किया जाए साइन का पावर सिक्स एक्स का एक्स के सापेक्ष, तो हम इसका समाकलन लिखेंगे तो ये वन बाई सिक्सटीन और फिर nine integration sine sine square x plus integration sine sine square three x minus six sine x और sine three x d x, यहाँ पर भी होगा डी एक्स और यहाँ पर भी होगा डी एक्स और ये ब्रैकेट क्लोज। तो ये नाइन का मल्टीप्लाई इससे करेंगे तो मिल जाएगा नाइन बाई सिक्सटीन और साइन स्क्वायर एक्स है, तो साइन स्क्वायर एक्स इसे हम लिख सकते हैं one minus cos two x upon two और कॉस स्क्वायर एक्स को लिखा जा सकता है one plus cos two x upon two. तो इन दोनों सूत्रों का उपयोग करके हम इन चीज़ों को रिप्लेस करेंगे तो मिल जाएगा one minus cos two x upon two d x, फिर one by sixteen sine square three x. देखिए यहाँ पर एक्स है तो यहाँ पर इसका दुगुना मिलता है, तो मिल जाएगा one minus cos six x upon two d x और फिर माइनस सिक्स, तो ये सिक्स अपॉन सिक्सटीन मिल जाएगा पहले तो, और फिर अंदर में फलन है sine x into sine three x. तो एक काम करते हैं, इसे हम थ्री लिखते हैं और फिर ये टू साइन एक्स और sine three x d x लिखते हैं। अब देखिए ये two sine A sine B इस फार्मूले में है ये, तो two sine A sine B equal to होता है two cos A minus B minus cos A plus B. तो इस सूत्र का उपयोग करके इसे हम थोड़ा सरल कर लेंगे तो हमें मिल जाएगा two sine x into sine three x equal to cos of x minus three x और minus cos x plus three x, cos of minus theta cos theta, तो यहाँ से मिल जाएगा कॉस टू एक्स और माइनस कॉस फोर एक्स। तो टू साइन एक्स और साइन थ्री एक्स इंटू इसको हम लिख सकते हैं cos two x minus cos four x. तो ये फलन हमें मिल रहा है nine by sixteen integration one minus cos two x upon two d x plus one by sixteen integration sine one minus cos six x upon two d x minus three by sixteen. इसके स्थान पर हम लिखेंगे कॉस टू एक्स, cos two x minus cos four x then d x. अब इस फलन का समाकलन निकाल करके सरल करेंगे, फिर हमें जो चाहिए था वो मिल जाएगा। तो ये नाइन बाई सिक्सटीन, फिर वन बाई टू का करेंगे तो मिल जाएगा एक्स बाई टू, फिर कॉस टू एक्स का करेंगे समाकलन तो मिल जाएगा sine two x upon two, तो टू टू फोर। फिर यहाँ से कोई वन बाई टू कॉमन ले लेंगे तो मिल जाएगा वन बाई थर्टी टू, फिर ये मिल जाएगा x minus sine six x upon six, फिर minus three by sixteen cos two x का sine two x upon two और कॉस फोर एक्स का sine four x upon four plus c, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला फलन दिया गया है साइन का power five x into cos का पावर फोर एक्स। तो माना कि दिए गए फलन का समाकलन है आई, ये साइन का पावर फाइव एक्स और फिर कॉस का power four x d x. Sine का पावर फाइव को आप लिख सकते हैं साइन का पावर फोर एक्स और फिर ये कॉस का पावर फोर एक्स और फिर साइन एक्स डी एक्स। अब साइन का पावर फोर एक्स को लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं one minus cos square theta, तो मिल जाएगा one minus cos square x का होल स्क्वायर और फिर कॉस का पावर फोर एक्स और फिर साइन एक्स डी एक्स। अब यहाँ पर प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लिखेंगे कि cos x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा minus sine x d x equal to d t और आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा sine x d x equal to minus d t. तो I equal to ये वन माइनस टी का स्क्वायर का होल स्क्वायर हो जाएगा, फिर कॉस का पावर फोर एक्स तो मिल जाएगा टी का पावर फोर, फिर sine x d x equal to minus d t, तो ये डी टी और फिर माइनस साइन। तो माइनस साइन को बाहर रखते हैं और पहले इसका स्क्वायर करते हैं, ए माइनस बी का square a square plus b square minus two a b into ये टी का पावर फोर है और ये डी टी। आगे सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा टी का पावर फोर प्लस टी का पावर एट माइनस टू टी का पावर सिक्स डी टी। फलन का समाकलन करेंगे तो टी का पावर फोर का मिल जाएगा टी का power five upon five, T का पावर एट का मिल जाएगा टी का पावर नाइन अपॉन नाइन, फिर टी का पावर सिक्स का मिल जाएगा टी का पावर सेवन अपॉन सेवन और प्लस सी लिख सकते हैं जहां पर सी समाकलन नियतांक है। पहले माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो मिल जाएगा माइनस टी का पावर फाइव अपॉन फाइव, फिर माइनस टी का पावर नाइन अपॉन नाइन, फिर माइनस और minus plus two by seven t का पावर सेवन प्लस सी।
टी के स्थान पर हमने जो प्रतिस्थापन किया था कॉस एक्स, उसे पुट कर देते हैं तो हमें जो उत्तर चाहिए वो मिल जाएगा। इंटीग्रेशन साइन का पावर फाइव एक्स कॉस का power four x d x equal to minus cos का power five x upon five minus, अगर घातों के घटते हुए क्रम में लिखना चाहें तो भी लिख सकते हैं, पहले पुट कर लेते हैं। तो कॉस का power nine x upon nine plus two by seven cos का पावर सेवन एक्स और फिर प्लस सी। घातों के घटते हुए क्रम में लिखेंगे तो पहला आ जाएगा माइनस कॉस का power nine x upon nine, फिर पावर सेवन वाला तो ये टू बाई सेवन कॉस का पावर सेवन एक्स, फिर कॉस का power five x upon five plus c. तो ये दिए गए फलन साइन का power five x into cos का power four x d x, ये इसका समाकलन है और जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला फलन दिया गया है sine square x into cos का पावर सेवन एक्स। माना कि दिया गया फलन का समाकलन है I sine square x into cos का power seven x d x. तो ये साइन स्क्वायर एक्स को हम साइन स्क्वायर एक्स लिखेंगे, कॉस का पावर सेवन एक्स को हम कॉस का power six x into cos x d x इस प्रकार आगे लिख सकते हैं। अब ये जो कॉस का पावर सिक्स एक्स है इसे हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर और उसका पावर थ्री। तो integration sine sine square x, तो इसको हम लिख सकते हैं one minus sine square x और इसका पावर थ्री और फिर कॉस एक्स डी एक्स। अब यहाँ पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लिखेंगे कि माना sine x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा cos x d x equal to d t. तो आपको मिल जाएगा I equal to sine square x ये टी स्क्वायर, फिर one minus sine square x तो ये t square then cube, cos x d x को हम लिखेंगे डी टी। तो इस प्रकार आगे सरल करेंगे, ये t square a minus b का क्यूब सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा one minus three into t square plus three into t का power four minus t into t का power six then d t. आगे मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा टी स्क्वायर, ये ब्रैकेट ओपन करके, फिर माइनस टी का power four minus three t का power four plus three into t का पावर सिक्स और फिर इसका इसके साथ मल्टीप्लाई तो टी का पावर एट।
और फिर ये dt। T का पावर टू का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा t का power three upon three, t का पावर फोर का करेंगे तो t का पावर फाइव अपॉन फाइव, और t का पावर सिक्स का करेंगे तो t का पावर सेवन अपॉन सेवन, और t का पावर एट का करेंगे तो t का power nine upon nine plus c। तो जो मूल फलन है वो साइन या कॉस एक्स के फॉर्म में है और हमने t के फॉर्म में निकाला है, तो t equal to sine x put कर देंगे तो मिल जाएगा sine cube x upon three minus three by five sine का power five x plus three by seven sine का power seven x minus t का पावर नाइन है तो ये मिल जाएगा साइन का power nine x upon nine plus c. तो ये जो दिया गया फलन है sine square x into cos का power seven x d x, इस फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अब इसे चाहें तो आप साइन के घातों के घटते हुए क्रम में भी जमा सकते हैं। तो पहला घात नौ वाला आ जाएगा तो माइनस साइन का power nine x upon nine, फिर थ्री बाई सेवन साइन का पावर सेवन एक्स, ये पद हो गया, ये पद हो गया, फिर पांचवा वाला घात पांच, तो ये थ्री बाई फाइव साइन का पावर फाइव एक्स, ये पद भी हो गया, फिर साइन का power three x upon three plus c. तो ये दिया गया फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
तो इसे हम आगे लिख सकते हैं इंटीग्रेशन साइन, साइन का power two by three x into cos square x into cos x d x. अब आगे हम कॉस स्क्वायर एक्स को लिखेंगे one minus sine square x और आगे की प्रक्रिया करेंगे। तो हमें मिल जाएगा I equal to integration sine, sine का power two by three x into one minus sine square x into cos x d x. अब ये जो ब्रैकेट है इसे हम ओपन करेंगे और आगे सॉल्व करेंगे। तो वन इंटू साइन का power two by three x, तो ये मिल जाएगा साइन का power two by three x, फिर माइनस साइन का पावर टू बाई थ्री है और फिर साइन का पावर टू है, तो two by three plus two आपको मिल जाएगा साइन का power eight by three x, then into cos x d x. अब हम आगे सरल करने के लिए प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और लिखेंगे कि पुनः माना sine x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा cos x d x equal to d t. तो इस प्रकार साइन एक्स के स्थान पर हम टी लिख देंगे तो हमें मिल जाएगा I equal to integration sine t का power two by three
minus t का power eight by three into d t. तो आगे सरल करने पर हमें मिल जाएगा t का पावर टू बाई थ्री है, इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा t का power two by three plus one upon two by three plus one minus t का power eight by three plus one upon eight by three plus one plus c, जहाँ पर c समाकलन नियतांक है। अब आगे इसे सरल करेंगे तो two by three plus one solve करने पर मिल जाएगा फाइव बाई थ्री। तो इस प्रकार मिलेगा t का power five by three upon five by three, फिर माइनस टी का power eleven by three upon eleven by three plus c. सरल करेंगे तो मिल जाएगा तीन बटे पाँच गुना टी का घात पाँच बटे तीन ऋण तीन बटे ग्यारह टी का घात ग्यारह बटे तीन धन सी। तो अब हमने जो प्रतिस्थापन किया था वह मूल मान को रख देंगे, अर्थात sine x equal to t put करेंगे। तो इस प्रकार INTEGRATION का मान हमें मिल जाएगा थ्री बाई फाइव साइन का power five by three x minus three by eleven sine का power eleven by three x plus c, जहां पर सी समाकलन नियतांक है। अब आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर, जहां पर दिया गया है साइन का power three x into cos का पावर टू टू एक्स, इस फलन का हमें समाकलन करना है x के सापेक्ष। तो लिखेंगे माना i equal to integration sine, sine का power three x into cos का power two two x d x. आगे हम कॉस स्क्वायर टू एक्स है उसको साइन के पदों में व्यक्त करेंगे तो हमें मिल जाएगा integration sine sine cube into one minus sine square two x d x. आगे ब्रैकेट ओपन करके पहले गुणा करेंगे तो मिल जाएगा integration sine sine cube x minus sine cube x minus sine square two x d x. अब हम दोनों पदों को अलग-अलग लिख लेते हैं तो मिल जाएगा INTEGRATION साइन का power three x d x minus integration sine का power three x into sine square two x d x. तो जो पहला पद है उसे एज it is रखेंगे, integration sine sine cube x d x. अब यहां पर जो हमें साइन स्क्वायर टू एक्स लिखा हुआ है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि sine two x equal to two sine x cos x होता है, तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा four sine square x cos square x. तो इस मान को हम यहां पर रख देंगे तो हमें मिल जाएगा integration sine फोर जो कांस्टेंट है ये बाहर आ जाएगा पहले, तो लिखेंगे four integration sine cube x into sine square x into cos square x d x. तो पहले पद को हम एज it is लिखेंगे, INTEGRATION साइन, साइन का power three x d x minus four sine cube x और साइन स्क्वायर एक्स मल्टीप्लाई होकर के हो जाएगा। तो यहाँ पर हम साइन का पावर फाइव एक्स को लिख सकते हैं, साइन का power four x into sine x. तो इस प्रकार ये पद हमें मिल रहा है साइन का power four x cos square x sine x d x. अब जो साइन का पावर फोर एक्स है उसे हम साइन स्क्वायर एक्स का पावर टू इस प्रकार लिख सकते हैं और साइन को कॉस में बदल देंगे, तो हमें मिल जाएगा integration sine sine cube x d x minus four into integration sine one minus cos square x का whole square into cos square x sine x d x. अब माना कि जो पहला पद है उसे वो I one है और फिर minus four into integration sine है, उसके बाद वाला जो पद है ये आई टू है। तो पहले I one और आई टू को पहले सरल कर लेंगे और फिर उसके बाद हम मान को रखेंगे। तो अब I one equal to है sine cube x d x, उसका INTEGRATION करना है, तो इसे हम लिखेंगे integration sine sine square x sine x d x. अब साइन स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं one minus cos square x और आगे फिर से हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और यह लेकर के चलेंगे कि cos x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा sine x d x equal to d t, minus sign आएगा, minus sine x d x equal to d t. तो अब इन मानों को हम यहाँ पर रख देते हैं, तो ब्रैकेट में one minus cos square x है तो ये मिल जाएगा वन माइनस टी स्क्वायर और फिर डी टी और माइनस साइन के साथ में। तो आगे समाकलन करते हैं, पहले माइनस साइन, फिर एक का समाकलन टी और टी स्क्वायर का समाकलन t cube upon three plus c. तो अब जो मान हमने प्रतिस्थापित किया है उस मान को रख देते हैं। तो माइनस साइन अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिल जाएगा minus t plus t cube upon three minus c, और चाहें तो हम इसे सी वन से रिप्लेस कर सकते हैं प्लस साइन लगा करके। तो अब मान रख देते हैं t equal to cos x, तो मिल जाएगा I one equal to minus cos x plus cos cube x upon three plus c one, जहां पर सी वन एक समाकलन नियतांक है।
मान लेते हैं कि ये जो I equal to हमें मिला है ये समीकरण एक है और I one का जो मान मिला है ये समीकरण दो है। अब आगे सरल करते हैं I to के लिए, तो पुनः I two equal to integration sine one minus cos square x का power two whole power two into cos square x sine x d x, माना cos x equal to t, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा sine x d x equal to minus d t. तो आई टू इक्वल टू मिल जाएगा, इन मानों को रख देंगे, integration sine one minus t square whole power two into t square d t. अब ब्रैकेट ओपन करेंगे और फिर मल्टीप्लाई कर देंगे, तो माइनस साइन इंटीग्रेशन, अगर प्रथम पद को विस्तार करें तो हमें मिल जाएगा वन प्लस टी का power four minus two t square, फिर इंटू टी स्क्वायर है। अब ब्रैकेट ओपन करके मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा minus sign integration sine then t square plus t का पावर सिक्स माइनस टू का पावर टू इंटू टी का पावर फोर डी टी। समाकलन करने पर हमें मिल जाएगा माइनस साइन टी का power three upon three plus t का power seven upon seven minus two into t का power five upon five plus c two. अब माइनस साइन को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो मिल जाएगा माइनस टी का power three upon three minus t का power seven upon seven plus two by five t का power five plus c two. अब जो हमने प्रतिस्थापन किया था मूल मान को रख देते हैं तो हमें मिल जाएगा minus cos cube x upon three minus cos का power seven x upon seven plus two by five cos का power five x plus c two. तो हमें जो I one और आई टू का मान मिला है उसे हम रख देंगे। तो I equal to था I one minus four times I two. I one का मान था minus cos x plus cos cube x upon three plus c one, फिर minus four into I two का मान हमें मिला है minus cos cube x upon three minus cos का power seven x upon seven plus two by five cos का power five x plus c two.
अचर पद को हम अंतिम में लिखेंगे और इसके पहले बाकी कॉस वाले पदों को लिख लेते हैं। तो मिल जाएगा minus cos x plus cos cube x upon three plus c one, then plus multiply करेंगे तो मिल जाएगा four by three cos cube x plus four by seven cos का power seven x minus eight by five cos का power five x minus four time c two. तो आगे लिखेंगे minus cos x plus cos cube x वाला जो पद है ये दो पद है, सरल करने पर हमें मिल जाएगा five by three cos cube x, फिर plus four by seven cos का पावर सेवन एक्स, फिर minus eight by five cos का power five x plus c one जहां पर प्लस सी जहां पर c equal to c one minus four times c two है। और ये वह दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था, और फलन था sine cube x into cos square two x. तो इसको समाकलन करने पर हमें यह पद प्राप्त हुआ।